बच्पन से कोई तालुक तो नहीं है इस कविता का लेकिन मेरे बच्पन से जरूर तालुक है तो ये आराम करो कविता है गोपाल प्रसाद व्याज जी की एक मित्र मिले बोले लाला तुम किस चक्की का खाते हो एक मित्र मिले बोले लाला तुम किस चक्की का खाते हो इस देड़ छटाक के राशन में भी तोंद बढ़ाये जाते हो क्या रखा मास बढ़ाने में मनहूस अकल से काम करो संकरांती काल की बेला है मरमिटों जगत में नाम करो हम बोले रहने दो लेक्चर पुरुशों को मतवद नाम करो इस दौर धूप में क्या रखा आराम करो आराम करो जिन्दगी की कुणजी इससे न तपेदिक होती है आराम सुधा की एक बूंध तनका दुबलापन खोती है आराम शब्द में राम छिपा जो भव बंधन को खोता है आराम शब्द का ग्याता तो विरला ही योगी होता है इसलिए तुम्हें समझाता हूँ मेरे अनुभव से काम करो यह जीवन योवन ख्षन भंगुर आराम करो यदि करना ही कुछ पढ़ जाए तो अधिक न तुम उतपात करो अपने घर में बैठे बैठे बस लंबी लंबी बात करो करने धरने में क्या रखा जो रखा बात वनाने में जो होठी लाने में रसेवै कभी ना हाथ चलाने में तो मुझसे पूछो बतलाओं है मजा मूर्ख कहलाने में जीवन जागरिती में क्या रखा जो रखा है सोजाने में मैं यही सोच कर पास अकल के कम ही जाया करता हूं मैं यही सोच कर पास अकल के कम ही जाया करता हूं जो बुद्धिमान जन होते हैं उनसे कतराया करता हूँ दिये जलने के पहले ही घर में आ जाया करता हूँ जो मिलता है खा लेता हूँ, चुपके सो जाया करता हूँ मेरी गीता में लिखा हुआ सच्चे योगी जो होते हैं वे कम से कम बारा घंटे तो बेफिक्री से सोते हैं, कहां आप सोला घंटे जागते हैं, मेरी घीता में लिखा हुआ सच्चे योगी जो होते हैं, वे कम से कम बारा घंटे तो बेफिक्री से सोते हैं, अद्वायन खिची खाट पर पढ़ते ही जो आनन्द आता है वह साथ स्वर्ग अपवर्ग मोक्ष से भी उचा उड़ जाता है जब सुख की नीद कढ़ात किया इस सर के नीचे आता है तब सच कहता हूँ इस सर में इंजन जैसा लग जाता है मैं मेल ट्रेन हो जाता हूँ बुद्धी भी फक-फक करती है भावों का रश हो जाता है कविता तब उम्री पड़ती है मैं औरों की तो नहीं बात पहले अपनी ही लेता हूँ मैं पड़ा खाट पर बूटों को उटों की उपमा देता हूँ मैं खटरागी हूँ मैं खटरागी हूँ मुझको तो खटिया में गीत सूचते हैं चत्की कडियां गिंते गिंते चंदों के बंध तूटते हैं मैं इसी लिए तो कहता हूँ मेरे अनुभव से काम करो ये खाट बिचालो आंगन में लेटो बैठो आराम करो